कई बार ऐसा होता है कि जब हम बच्चों को एक ही तरीके की recipes Tiffin में देते हैं तो बच्चे उनसे बोर हो जाते हैं। तो आज हम कच्चे आलू से एक नए तरीके की बहुत ही टेस्टी Tiffin recipe बनाने वाले हैं, जो बच्चे बहुत शौक से खाएँगे, पूरा Tiffin चट करके आएँगे। तो चलिए देर किस बात की, बनाते हैं। कच्चे आलू की इस रेसिपी को बनाने के लिए दो कच्चे आलू लिए हैं, जो कि मीडियम साइज़ के हैं और इनको हमने अच्छे से छील करके धो लिया है। अब ग्रेटर की हेल्प से हमें इसे ग्रेट कर लेना है। तो एकदम पतले पतले से लच्छे हमें निकालने हैं, मोटे लच्छे नहीं चाहिए, क्योंकि ये जो नाश्ता बन रहा है वो कच्चे आलू का बनेगा। यहाँ पर आलू को उबालना नहीं है आपको। ये देखिए हमने लच्छे निकाल लिए और फिर क्या करेंगे, इन्हें एक दो बार साफ पानी से अच्छे से धो करके सारा पानी निचोड़ देंगे। ये देखिए अच्छे से पानी निचोड़ दीजिए इसका। तो इसे एक दूसरे बोल में निकाल लेते हैं। ये देखिए आलू के लच्छे एकदम से बढ़िया से रेडी हैं। इसमें हम एक प्याज डालेंगे और इसी भी इसी तरह से लच्छे में कट करके डाला है। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल देंगे। बच्चे तीखा नहीं खाते हैं तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। थोड़ी सी हमने इसमें मिक्स हर्ब भी डाली है। थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती तो और शिमला मिर्च को हमने इसी तरह से लंबा लंबा काट के डाला है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है। ये देखिए इस तरह से बढ़िया से मिला दीजिए। और नमक हम इसमें बाद में डालेंगे, अभी नहीं डालेंगे, नहीं तो फिर पानी छोड़ेगा। इसे साइड में रखते हैं। अब आपको लेना है गेहूं का आटा। नॉर्मल जो आप रोटी या चपाती के लिए आटा लगाते हैं वैसे ही आटा लगाना है। गेहूं के आटे से बनेगा और काफ़ी हेल्दी नाश्ता है ये। अब हमें एक छोटी लोई लेनी है और इसको हमें रोटी की तरीके ही पतला बेल लेना है। ये देखिए सूखा आटा लगा करके हम इसे रोटी की तरह बेल लेंगे। तो रोटी को बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे और ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे। जैसे नॉर्मल घर में चपाती बनाते हैं उससे हल्का सा मोटा रखना है आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इस तरह से ये रोटियाँ बेल के तैयार कर ली हैं। तीन रोटियाँ हमने बेल के रखी हैं। अब नीचे हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे जिससे कि ये नीचे चिपके नहीं। अब ये हमने जो आलू का फिलिंग तैयार की है इसमें इस पॉइंट पे हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। अब रोटी को ऊपर हम लगाएंगे आधा चम्मच टोमेटो केचप, साथ में हम थोड़ा सा तंदूरी मेयो लगाएंगे। आप चाहें तो नॉर्मल मेयोनीज भी लगा सकते हैं। और बस इसे दोनों को अच्छे से मिक्स करते हुए रोटी के ऊपर अच्छे से फैला देना है। बस थोड़ा सा किनारे की साइड पे छोड़ना है।
अब ये जो आलू के लच्छे हैं वो हमें इसके बीच में रखने हैं, लगभग दो से तीन चम्मच के जितने, और इन्हें भी सॉस के ऊपर ही फैला देना है। ये देखिए, इस तरह से लेयर लगा दीजिए इसकी। अब जो दूसरी रोटी है उसको हम इसके ऊपर रख करके ऐसे चिपका देंगे। अब फिर से हम इसमें दूसरी वाली लेयर पे लगाएंगे। ये है शेजवान chutney और इसको भी इसी तरह से लगा देंगे तो अलग-अलग फ्लेवर आएगा, बहुत टेस्टी लगता है। ये देखिए, अब फिर से हम इसके ऊपर ये आलू की फिलिंग डालेंगे और इस वाली लेयर पे हम थोड़ी सी चीज़ भी ग्रेट करके डाल देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, बट डालेंगे ना तो बच्चों को बहुत पसंद आएगा। थोड़ा सा हमने इसमें मिक्स हर्ब भी डाल दिया। अब फिर से हम एक रोटी से इसे कवर कर देंगे और साइड से अच्छे से चिपका के लॉक कर देंगे। ये देखिए, तो एक नाश्ते को इस तरह से बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन रोटियों का इस्तेमाल किया है। ये देखिए, नीचे की साइड से ये चिपका नहीं है। अब इस तरह की आपको कोई जाली लेनी है और इसको थोड़ा सा तेल लगा करके हमने चिकना कर लिया है। अब एक कढ़ाई में हमने लगभग एक से डेढ़ गिलास के जितना पानी गर्म होने के लिए रखा है और ये नाश्ता हम इसके ऊपर रख देंगे। फिर हम इसे ढक देंगे और ढक करके इसे 10 से 15 मिनट तक मीडियम आंच में पकने देंगे। ये देखिए, इस तरीके से फूलेगा और जो कच्चे आलू हमने इसके अंदर फिल किए हैं वो बहुत अच्छे से पक जाएंगे। सबसे ख़ास बात ये है कि इस नाश्ते को आप दो से तीन दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, पंद्रह मिनट हो गए हैं, नाश्ता अच्छे से कुक हो गया है, हमने इसे निकाल लिया और थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। तो चाहें तो आप इसे चार टुकड़े में कट कर लें, लेकिन मैं इसके बीच से भी इस तरीके से ऐसे कट कर लूँगी। चीज़ थोड़ी सी डालने से ना इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और बच्चों को चीज़ बहुत पसंद होता है। तो बस मैंने थोड़ी सी चीज़ इसमें डाली थी, ऊपर वाली लेयर पे, पूरे में नहीं डाला है। ये देखिए, इस तरीके के पीसेज में इसे कट कर लिया। आलू पूरी तरह से अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। आप चाहें तो इसे ऐसे ही chutney या सॉस के साथ खा सकते हैं, लेकिन अभी हम थोड़ा सा इसको क्रिस्प करेंगे। इसके लिए आपको एक काम करना होगा। तो इसको रखते हैं हम पहले साइड में। एक बोल में हम लेंगे आधी कटोरी गेहूं का आटा, इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़े से चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा मिक्स हर्ब डाल देंगे और बस इसे अच्छे से मिला देंगे। ये देखिए, अब पानी डाल करके इसका हमें बैटर तैयार करना है, यानी कि घोल तैयार करना है। तो आप चाहें तो गेहूं के आटे की जगह मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर गेहूं के आटे का ही इस्तेमाल कर रही हूँ।
इस तरीके का गाढ़ा घोल जब तैयार होगा तो ये जो हम नाश्ता तैयार किए हैं वो एक टुकड़ा उठाएँगे, इसमें डिप करेंगे और इसके बाद हम इसे गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। अगर आप फ्राई नहीं करना चाहते हैं तो फिर आपको ये घोल बनाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप इसी तरीके से पैन में थोड़े से तेल से सैलो फ्राई भी कर सकते हैं। लेकिन जब हम इस तरह से इसमें घोल लगाएँगे तो इसके अंदर तेल भी नहीं जाएगा और नाश्ता अच्छे से करारा हो जाएगा। ये देखिए अलट पलट करके इसे अच्छे से सेकना है और चाहें तो आप इसे स्टोर भी कर सकते हैं। तो इस तरह से बिना फ्राई किए ही पहले से स्टोर कर लीजिए और जब आपको रेडी करना हो तो बस इसे घोल में डिप कीजिए और फ्राई कर लीजिए। और इस तरह से आप इसे फ्रिज में तीन चार दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। ये लीजिए फ्रेंड्स, बच्चों के लिए बहुत ही मज़ेदार टेस्टी सी Tiffin recipe तैयार है, जो कि गेहूँ के आटे से बनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। पूरा Tiffin चट करके आएँगे, ट्राई कीजिएगा।